नमस्कार, BCN NEWS की प्रदेश की खबरों में मैं भाग्यश्री आपका स्वागत करती हूँ। बढ़ते हैं खबरों की ओर। उत्तर प्रदेश के जनपद महोबा में जहां एआरटीओ कार्यालय में दलाली प्रथा अपने चरम पर दिखाई दे रही है, वहीं corona काल में विभाग के अधिकारियों की अनुपस्थिति में तथाकथित दलालों ने खुद को साहब घोषित कर दिया है। मुख्य प्रवेश द्वार के बाहर से शांत दिख रहा जनपद का एआरटीओ विभाग corona संक्रमण के तूफान के बीच दलालों की गिरफ्त में बुरी तरह फंसा हुआ दिखाई पड़ रहा है।
मामला जनपद महोबा के एआरटीओ विभाग का है, जहां हमेशा से दलालों की दलाली प्रथा को लेकर अपने चरम पर दिखाई पड़ रहा है। वहीं corona काल में विभाग के अधिकारियों की अनुपस्थिति में तथाकथित दलाल खुद साहब बनकर जमकर कमाई कर रहे हैं। केंद्र और राज्य की सरकारों द्वारा देश और प्रदेश को भ्रष्टाचार मुक्त बनाने के लाख दाव के बीच ये ताजा मामला उत्तर प्रदेश के महोबा जनपद से सामने आया है, जहां एआरटीओ कार्यालय में भ्रष्टाचार का दीमक विभाग को खोखला करने में लगा हुआ है। जिले के आला अधिकारी मामले में सब कुछ जानने के बाद भी अनजान बने हुए हैं, जबकि विभाग में लगे सीसीटीवी कैमरे केवल सफेद हाथी साबित हो रहे हैं। इतना ही नहीं, जिले का एआरटीओ विभाग दलालों से साठगांठ के मामलों में हमेशा चर्चा में रहा है, जबकि पूर्व में जिलाधिकारी सहदेव के द्वारा इस प्रथा पर अंकुश लगाने की एक कोशिश की गई थी। तब से अब तक किसी अधिकारी ने इस ओर कोई जहमत उठाना उचित नहीं समझा। गौरतलब है कि दलाल और दलाली प्रथा पर अंकुश लगाना कभी संभव हो पाएगा। BCN NEWS के लिए महोबा से नितिन नामदेव की रिपोर्ट।
जनपद हापुड़ के स्मार्ट गांव उपेड़ा के गेहूं क्रय केंद्र पर प्रशासन की बड़ी लापरवाही देखने को मिली है, जहां सैकड़ों काटे हुए गेहूं भी क्या बताया जा रहा है कि ये गेहूं किसानों से खरीदा गया था और जनपद में दो दिन से हो रही बारिश में सारा गेहूं खुले में ही बिक गया।
आपको बता दें कि जहां पूरा देश corona महामारी की मार झेल रहा है, वहीं लापरवाह अधिकारियों ने खुले में 1200 कट्टे अनाज गेहूं क्रय केंद्र उपेड़ा में किसानों से गेहूं खरीद कर रखा था। खरीदा अनाज कट्टों में भरकर खुले आसमान के नीचे ही रख दिया, जिस पर कोई त्रिपाल भी नहीं डाल रखा था, जो कि बारिश में भीगकर अंकुरित व कुछ गेहूं खराब हो चुका है। सुरेश कुमार यादव खाद्य विपणन अधिकारी ने आज से पहले क्रिया केंद्र उपेड़ा का निरीक्षण करना भी उचित नहीं समझा। वहीं गेहूं क्रय केंद्र प्रभारी गरिमा दुबे ने बताया कि देर रात तक गेहूं की तोल चली और तोल के बाद लेबर चली गई, जिसकी वजह से गेहूं गाड़ी में लोड नहीं हो पाया और रात में बारिश होने से बारिश में भीग गया। और आज सुबह सबसे पहले मैंने गेहूं गाड़ी में लोड कराकर एफसीआई गोदाम हापुड़ भेज दिया है। जिलाधिकारी ने मौके पर पहुंचकर कारण बताओ नोटिस जारी कर संबंधित अधिकारियों की शैली से खराब हुए अनाज का भुगतान करने की बात कही है।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम गरिमा।
दुबे है।
हाँ यहाँ मैडम आपका ये उपैड़ा क्रय केंद्र तो आपका क्या पोस्ट है? आप क्या कार्यभार देखती हैं?
मैं क्रय केंद्र प्रभारी हूँ यहाँ की।
जी।
वैसे मैं विपणन निरीक्षक की पोस्ट है।
जी। तो मैडम आज ये कुछ एक वीडियो वायरल हुई है कि आप यहाँ किसान की बारह सौ बोरी है जो किसान से खरीद गेहूँ है वो बारह सौ भैया दो दिन से बारिश में भीग रही हैं और वो गेहूँ भी उमज गया है उसमें तो आपका इस बारे में क्या कहना है?
सर, कल ऐसा था कि कल साढ़े चार सौ कुंटल के करीब खरीद हुई, जो कि देर रात तक खरीद की गई थी। रात में लेबर के चले जाने के कारण व्यवस्था नहीं बन पाई और अत्यधिक तेज बारिश आ गई थी। फिर सुबह कुछ गेहूं भीगा पाया गया और मैंने सुबह आते ही सबसे पहले लोडिंग का काम कराया है और उसका प्रेषण करा के अब एफ भेजा जा रहा है।
अच्छा तो मैडम यहाँ अभी पता लगा है कि आज कुछ अधिकारी को ज़िले के उच्च अधिकारियों का भी आगमन हुआ है तो इसी आदेश को लेकर आए थे?
जी, वो देखने के लिए आए थे कि यहाँ पे क्या व्यवस्था थी, कैसे।
तो कौन कौन अधिकारी आए थे?
जिलाधिकारी महोदय आए थे यहाँ पे।
तो आपको कुछ दिशा निर्देश दे के गए हैं?
दिशा निर्देश दे के गए हैं कि कम से कम तौल करा के जितना है उसका।
मेरा मतलब करीब बारह सौ कट्टे हैं।
हाँ।
दो दिन से बारिश हो रही है, कोई व्यवस्था नहीं है, तिरपाल होनी चाहिए थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैंने लेबर से कही थी कि उतने तोड़ना जितने आप भर सकते हो, लेकिन क्या वजह हुई ये मुझे पता नहीं।
हम्म। हम्म। अच्छा।
और आज किसान भी परेशान है और ये सारा गेहूँ बेकार हो गया।
तो इसमें गेहूं में क्या समस्या आ रही है अब? कैसे बेकार हुआ है?
गेहूँ तो अंकुरित हो चुका है, सब बेकार हो चुका
अच्छा। अच्छा गेहूं अंकुरित हो चुका है बारिश में भीगने के कारण।
है। बारिश के भीगने के कारण गेहूँ बेकार हो चुका, अंकुरित हो चुका।
तो यहाँ के जो मौजूदा अधिकारी हैं जिनको ज़िम्मेदारी दी गई है इस केंद्र की, क्या वो इस केंद्र पर लापरवाह बने हुए हैं या यहाँ देखभाल नहीं करते हैं? क्या मामला है?
मैंने जो है यहाँ की जो अधिकारी हैं उनसे कही थी कि तिरपाल व्यवस्था की जाए और यहाँ उतने गेहूँ तोले जाए जितने आप रोज लोड कर सकते हो।
हम्म। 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 तो उन्होंने कुछ जवाब आपको नहीं दे पाए।
उन्होंने ये कोशिश करेंगे और हाँ मैं जवाब दिया उन करा देते हैं।
तो ये किसानों का जो अनाज शासन जो शासन की जो मंशा है किसानों से अनाज खरीदा जाए, किसानों को लाभ पहुंचाया जाए, लेकिन ये अधिकारी इसको नाकाम करते दिखाई दे रहे हैं।
हाँ जी, कोई क्या नाम है इसमें दौरा नहीं है एस डी एम साहब का, डी एम साहब का दौरा करना चाहिए था और उसमें किसानों की व्यवस्था बढ़िया होनी चाहिए, जो नहीं हो।
अच्छा। मैं आपका भैया यहीं लेवी का जो अनाज तुल रहा है यहाँ पे आप कर्मचारी हैं?
शाहनवाज। नहीं, कर्मचारी नहीं, ठेकेदार हूँ, रात का चौकीदार हूँ।
और क्या है? अच्छा ठेकेदार हो। तो भैया ये जो अनाज दो दिन से बारिश में भीग रहा है, ये क्या मामला है?
हाँ जी। कल मैडम यहाँ बैठी थी, पूरे दिन बारिश पड़ी थी। हमने कहा मैडम इसकी कोई व्यवस्था कराओ।
हाँ।
मैडम ने कहा ठीक है मैं व्यवस्था करा दूंगी।
हाँ।
मैडम चली गई, रात ही पूरी रात भूखा भीगा। हमने सुबह पाँच बजे फिर मैडम को फ़ोन कर दिया, मैडम गेहूँ भीग रही है, कोई ना कोई व्यवस्था करवाओ।
हाँ। हाँ।
मैडम ने कहा गांव के प्रधान जी को मैं कह रही हूँ कि व्यवस्था कराएंगे, और अभी तक कोई व्यवस्था नहीं है हमारी।
हाँ। हाँ।
जो हमारी थोड़ी बहुत एक दो कट्टा गेहूँ गिर गई वो बिखर के इतनी हो गई यहाँ पे कि अगर आप नीची ज़मीन पर देखोगे तो कम से कम यहाँ पे हम पाँच घंटे दिखाई देगी।
अच्छा तो हाँ।
मगर जब यहाँ एक फुट पानी चाहिए, इतना पानी चल रहा है, पाँच इंची पानी चल रहा है इसमें, पूरी रात पूरे दिन बारिश पड़ी है, तो ये गेहूँ बिखर के इतनी बुरी लग रही है जैसे कि इसमें हमारी गलती है।
अच्छा अच्छा। हाँ। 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 अच्छा अच्छा।
बाकी जहाँ हमारे गेहूँ खड़े वहाँ से कट्टा हटा के देखो वहाँ गेहूँ नहीं है। जहाँ पानी चला वहाँ गेहूँ पहुँच गई।
अच्छा।
जो कट्टा गिर गया उसकी गेहूँ बह गई सारी।
हाँ। अच्छा।
ठीक है? और बाकी यहाँ कट्टे हैं भाई साहब मेरे पास 220 कट्टे मेरे पास जूट है।
तो भैया लगभग कितने कट्टे होंगे यहाँ? हाँ।
और भाई साहब मेरे पास करीबन एक हज़ार कट्टा प्लास्टिक का।
तो टोटल कट्टे बारह सौ हैं आपके पास जो बारिश में भीग रहे हैं।
हाँ जी। जो भीग रहे हैं कोई व्यवस्था नहीं है मेरे पास।
अच्छा।
यहाँ तक कि चौकीदार के लिए लेटने बैठने के लिए भी कुछ व्यवस्था नहीं।
व्यवस्था नहीं है। तो भैया अब जो गेहूँ ऐसा बताया जा रहा है कि गेहूँ बारिश की वजह से अंकुरित हो चुका है तो क्या ऐसा अंकुरित हो गया कि तो बिल्कुल अनाज बेकार हो गया होगा?
नहीं देखो सुनो जो कट्टे पैक है उनमें कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ।
प्लास्टिक का जो कट्टा है वो बेकार नहीं होगा और जो जूट का कट्टा है वो बेकार हो चुका क्योंकि जूट पानी पी लेती है प्लास्टिक जो डिस्पोजिंग होती है ये पानी नहीं पीती।
नहीं गाँव के मौजूदा आदमियों ने अभी प्लास्टिक के कट्टे में से हमारे सामने ही गेहूँ निकाल के देखा है तो सारा गेहूँ जो उन्होंने हाथ दे के निकाला है सब अंकुरित है।
हाँ हाँ आपकी बात मैं मान रहा हूँ। वो बात आपकी सही है मगर देखो जो जायज़ है वो बात मैं आपसे कहूँगा। मैं आपके सहयोग हूँ मेरी सीधी सी बात है। आपके बीच खड़ा हूँ मेरी सीधी बात है तो प्लास्टिक में कोई दिक्कत नहीं।
INBCN News के लिए हापुड़ से अनिल कश्यप की रिपोर्ट।
corona जैसी महामारी से बचाव के लिए अब गाँव की सरकार भी सक्रिय हो गई है। ग्राम करतलापुर में नवनिर्वाचित ग्राम प्रधान द्वारा गाँव में सफ़ाई और सैनिटाइजेशन खुद उपस्थित रहकर करवाया जा रहा है।
गाँव वालों को स्वयं मास्क वितरण भी किया गया और गाँव के लोगों को हर संभव मदद का वादा किया। लोगों को वैक्सीन के लिए प्रेरित भी किया। ग्राम प्रधान सुमन लता देवी ने गाँव के चहुमुखी विकास का लोगों से जो वादा किया था उस पर कार्य करना शुरू कर दिया है। गाँव में चाहे रास्तों के निर्माण हो या मनरेगा के कार्यों से रोजगार देने की जो सरकार की मंशा है, उसमें सरकार की मंशा के अनुरूप कदम से कदम मिलाकर चलने की बात कही है। कई वर्षों से गाँव में जल भराव की जो समस्या चली आ रही है, उसके निराकरण के लिए नाला सफाई और खुदाई का कार्य भी शुरू करवाने की बात कही है। इन सभी कार्यों को जीवंत करने के लिए ग्राम प्रतिनिधि अतुल वर्मा की भी गाँव वालों ने बहुत प्रशंसा की। इन सभी कार्यों से सभी ग्रामवासी बहुत ही खुश नजर आए और कहा कि काश हर गाँव का एक ऐसा मुखिया हो। INBCN News के लिए जनपद जालौन से आशुतोष उपाध्याय की रिपोर्ट।
बढ़ते हैं मध्य प्रदेश की खबरों की ओर। पन्ना के पुलिस अधीक्षक धर्मराज मीना द्वारा चलाई जा रही अवैध पशु तस्करी की रोकथाम हेतु अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक वीकेएस परिहार, अनुविभागीय अधिकारी पीयूष मिश्रा गुनौर के मार्गदर्शन में मुखबिर द्वारा 20 मार्च को सूचना मिली कि गिरपारा कटन रोड से सलिया होकर इंदौर तरफ अवैध रूप से गोवंश ट्रक में परिवहन करके कुछ देर से ले जाया जा रहा है।
उक्त सूचना पर थाना प्रभारी अभिषेक पांडेय, चौकी प्रभारी सुयश पांडेय, शिवमणि शुक्ला, बीके शुक्ला, कार्यवाहक सोनी शिवेंद्र सिंह परिहार, कार्यवाहक ब्रार बुद्ध सिंह यादव, सुजीत पटेल आर, अंकित त्रिपाठी, सुशील कुमार, मुगेंद्र तिवारी, आनंद बागरी, राममूर्ति व तलवीदास साक्षी को हमराह लेकर बिटारी मोड़ पर पहुंचकर वाहन चेक करना प्रारंभ किया। वाहन चेकिंग के दौरान कटन तरफ से ट्रक क्रमांक एमपी शून्य चार एच ई एक आठ नौ शून्य आया, जिसे चेक किया व चालक से पूछताछ किया व ट्रक में लोड माल के संबंध में पूछताछ की तो बताया कि बछड़ा बैल कुल तिरपन नग लोड है। तब तलवीदास साक्षी उपरोक्त के समक्ष ट्रक क्रमांक एमपी शून्य चार एच ई एक आठ नौ शून्य को खुलवाकर चेक किया गया तो ट्रक के अंदर दो मंजिल में कुल तिरपन नग बछड़ा बैल क्रूरतापूर्वक भरे पाए गए। गिनती पर जिनमें से चार बैल मृत हालत में पाए गए, जो सभी गोवंश को पवई गौशाला में उतरवाए गए। सभी के मेडिकल परीक्षण कराया गया तथा मृत बैलों का शव परीक्षण कराया गया तथा आरोपी गणों का यह कृत्य धारा चार सौ उनतीस पशु क्रूरता अधिनियम ग्यारह घ मध्य प्रदेश गोवंशवध प्रतिषेध अधिनियम 2004 की धारा चार एवं मध्य प्रदेश गोवंश प्रतिषेध अधिनियम की धारा छह बाय नौ, कृषि उपयोग की संरक्षण की धारा सात, उन्नीस सौ अट्ठासी की धारा तीन बाय एक सौ इक्यासी, पाँच बाय एक सौ अस्सी, सैंसठ बाय एक सौ बयानवे एक मोबी एक्ट के तहत अपराध क्रमांक एक सौ पैंतालीस बाय दो हजार इक्कीस कायम कर आरोपियों को गिरफ्तार किया गया तथा ट्रक का राजसात हेतु जिला मजिस्ट्रेट महोदय पन्ना को पत्र लिखा गया है। उक्त कार्यवाही में पुलिस अधीक्षक महोदय द्वारा पुरस्कृत करने की घोषणा की गई। BCN news के लिए पन्ना से कैलाश पांडे की रिपोर्ट।
बढ़ते हैं छत्तीसगढ़ की खबरों की ओर। मार्मिक चेतना वेलफेयर सोसाइटी द्वारा लगातार बेसहारा असहाय भिक्षुक वर्ग के लोगों को भोजन कराया जा रहा है। साथ ही साथ कोरोना वॉरियर्स के फ्रंट लाइन सुरक्षा कर्मियों, मीडिया कर्मियों की सुरक्षा देखते हुए उन्हें मास्क से सैनिटाइजर के साथ फर्स्ट एड किट प्रदान किया गया है। BCN news की प्रदेश की खबरों में फिलहाल इतना ही। अन्य खबरों से हम आपको यूं ही रूबरू करवाते रहेंगे। देखते रहिए BCN news. नमस्कार।